नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मुजाउदिया मनीष चैनल पर। और आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए विटामिन की short trik. ठीक है, विटामिन याद करने की आज short trik लेकर आया हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है, तो आज हम शुरुआत करते हैं विटामिन। तो सबसे पहले आपको याद आना चाहिए कि विटामिन की खोज किसने की। तो देखो मैं बता देता हूँ कि तीन आदमी थे, तीन मतलब तीन दोस्त थे, एक, दो और तीन। ये तीन दोस्त थे, तीन दोस्त थे जो इन दोनों ने इसको कहा कि विटामिन पी ले। तो इसने क्या करा, इसने विटामिन पिया। तो इसने जैसे ही विटामिन पिया तो इसके क्या आ गए, इसके फंक आ गए, फंक निकल गए। जैसे ही इसने विटामिन पिया तो विटामिन पिया तो इसके फंक निकल गए। तो इस दोस्त ने कहा कि दे इसको, कि देख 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 हंस रहे हैं ये, कि देख देख इसके क्या निकल गए, इसके पंख निकल गए। तो विटामिन की खोज किसने की, विटामिन की खोज की थी आपके फंक ने। ठीक है, क्या याद रखोगे कि विटामिन की खोज किसने की थी, फंक ने विटामिन की खोज की थी। ठीक है, अगला अब आपको बता देता हूँ vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E और विटामिन के के बारे में। ठीक है, तो इनके बारे में भी आपको बता देता हूँ। Vitamin A, B, C, D, E, K का एक सूत्र है, एक ट्रिक आपको याद रखनी है। क्या ये क्या याद रखना है, राम रथ पर एक टॉफी लेकर गए। क्या याद रखना है, राम रथ पर एक टॉफी लेकर गए, ये याद रखना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये छः विटामिन की एक ट्रिक है। क्या याद रखना है, राम रथ पर एक टॉफी लेकर गए। कैसे, ये लो, ये विटामिन है, विटामिन का रासायनिक नाम है, इनका सूत्र है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, रेटिनोल। ठीक है, विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है, विटामिन बी का रासायनिक नाम है थायमिन। विटामिन सी का है एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन डी का है कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का है टोकोफेरॉल। तो मैंने ये जो रेड रेड कर रखा था ना रथ, ये तो आपको इनमें से जो साइलेंट है ना, कौन कौन से साइलेंट है, राम साइलेंट है, पर साइलेंट है, लेकर गए साइलेंट है, है ना, इसका यूज हुआ रथ एक टॉफी। तो आपको याद रखना है राम रथ पर एक टॉफी लेकर गए। तो र से क्या याद रखोगे, र से याद रखोगे आप रेटिनोल, थ से याद रखोगे थायमिन, ए से याद रखोगे एस्कॉर्बिक, डी से याद रखोगे कैलीफोरल, है ना, और ट्राफी मतलब ट से याद रखोगे टोकोफेरॉल, और फी से याद रखोगे फिलोक्विन। ठीक है, ये आपकी क्या है कि विटामिन के रासायनिक नाम A B C D E K, कि राम रथ पर एक टॉफी लेकर गए। अगला, विटामिन की कमी से होने वाले रोग। अब विटामिन कौन से हैं, vitamin A, vitamin B, vitamin C. देखो vitamin A, B, C, D, ई और के, है ना, इनकी कमी से होने वाले रोग, इनका भी एक सूत्र है। क्या है? रात को बेरी बेरी, स्कर्वी, रिकेट्स, नवीन के रक्त का थक्का जम गया। क्या याद रखोगे? रात को बेरी बेरी, स्कर्वी, रिकेट्स, नवीन के रक्त का थक्का जम गया। ठीक है, तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो ये जो मैंने रेड रेड कर रखा है ना, ये आपका ट्रिक है, है ना, और ये सब आपका एक्स्ट्रा में मैंने आपका लगा दिया है ना। रात तक को नवीन और रक्त जम गया। ठीक है, तो रात को बेरी बेरी, स्कर्वी, रिकेट्स, नवीन के रक्त का क्या जम गया? थक्का जम गया। तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की कमी से आपका रतौंधी रोग होता है। विटामिन बी की कमी से आपका बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन सी की कमी से आपका स्कर्वी रोग होता है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है और विटामिन ई की कमी से आपका नपुंसकता रोग होता है और विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का जमता है। तो आपको क्या क्या याद रखना है कि vitamin A, B, C, D, E, K. तो रात को बेरी बेरी, स्कर्वी, रिकेट्स, नवीन के रक्त का थक्का जम गया। रक्त का थक्का जमना विटामिन के। ठीक है, अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगती है तो एक बार कमेंट ज़रूर करना और जो दोस्त पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसा लगा। ठीक है, एक और आपको और जो इससे एक और क्वेश्चन बनता है, इसी तरह के सभी विषय के मैं थोड़े-थोड़े ट्रिक वाले क्वेश्चन भी ले लाता रहूँगा, जिससे आपको थोड़ा सा आनंद की अनुभूति होगी। ठीक है, कौन से विटामिन वसा में घुलनशील हैं? कौन से विटामिन आपको वसा में घुलनशील है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, E और के। तो आपको कौन से विटामिन वसा में घुलनशील है? तो आपको क्या याद रखना है? आपको याद रखना है कीड़ा। क्या याद रखना है? कीड़ा। कैसे? विटामिन के, ई, डी और ए। क्या याद रखना है? ये कीड़ा है, ये वसा में घुलनशील है। क्या याद रखोगे? ये कीड़ा। तो आपसे पूछ ले कि कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है, तो आपको याद रखना है कीड़ा। कीड़ा से आपका बनेगा के, विटामिन ई, विटामिन डी और विटामिन ए। ठीक है, अगर आपसे पूछ ले कि पानी में घुलनशील, तो जो बचे वो कौन कौन सा बचा? बी और सी। ये है आपका पानी में घुलनशील। ठीक है, तो ये मैंने आपका मात्र पाँच मिनट में विटामिन के बारे में बता दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी प्यारे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत धन्यवाद।